बाढ़ आ जाने के लिए एक जगह से दूसरे जगह भाग
आंधी तूफान बाढ़ आने के लिए, मतलब वो लोग जाते हैं उस जगह पे जहाँ पे आंधी तूफान आती है।
No sir.
हाँ, अच्छा, मतलब ताकि वो चाहते हैं कि हम जहाँ पर रहें वहाँ पे बाढ़ आए।
Yes sir.
No sir होता है ठीक सर जैसे कि बाढ़ आ जाने पर एक जगह से दूसरी जगह लोग भाग जाते थे घर छोड़ के।
न, हाँ बोलिए। अच्छा, उसको क्या बोलते हैं? उसके लिए एक वर्ड इस्तेमाल किया, ने, नेचुरल डिजास्टर, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं?
नेचुरल डिजास्टर के कारण। नेचुरल प्राकृतिक घटना के कारण।
प्राकृतिक घटना, प्राकृतिक आपदा। और कोई एक रीजन?
Sir movement of army movement of army army
हाँ बोलो रोने। हाँ, movement of, movement और आर्मी नहीं, रीजन हम पूछ रहे हैं क्यों मूवमेंट क्यों?
sir कब्जा करने कब्जा करने
हाँ, कब्जा करने के लिए। अच्छा, और कोई एक रीजन बताओ नया।
ज़मीन में।
रिया।
शिकारी लोग अपने भोजन के लिए एक जगह से दूसरे जगह।
हाँ, फूड के लिए ना, फूड के लिए वो जाते थे। हाँ
सर धार्मिक गुरु अपना धर्म का प्रचार करने के लिए विलेज टू विलेज चलकर अपना धर्म का प्रचार करते थे।
हाँ, जो रिलीजियस गुरु होते थे वो जाते थे अपने धर्म का प्रचार करने के लिए एक गांव से दूसरे गांव। हाँ ठीक है, तो कुल मिला करके इसके पिछले वाला क्लास में हम लोग समझे थे कि मूवमेंट क्यों जरूर, क्यों करते थे लोग, और इसका आज भी हम लोग देखते हैं, आज भी लोग मूवमेंट करते हैं ना, तो आज भी, लेकिन आज जो मूवमेंट करते हैं वो किस लिए करते हैं?
आज भी यस सर।
उस समय तो लोग जाते थे ये करने के लिए, अलग-अलग काम करने के लिए। आज का मूवमेंट, हाँ संध्या बोलिए।
सर यात्रा करने के लिए।
यात्रा, इसको क्या बोलते हैं अगर इंग्लिश में एक वर्ड इसके लिए इस्तेमाल होता है? अंतरा,
जर्नी के
क्या करने के लिए?
लिए।
जर्नी। हाँ हाँ हाँ,
सर लोग एक जगह से दूसरी जगह अपना आइडिया शेयर करने के लिए जाते थे आज के लोग।
उस समय आइडिया शेयर करने जाते थे, आज भी आइडिया शेयर होती है, आज भी आइडिया शेयर होती है।
आज भी आज भी होती है। आज के लोग आज के लोग करते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और कोई रीज़न आज की अगर बात करें तो?
आज की।
अंतरा, अगर आज की बात करें तो? हम्म, बोलो संध्या।
सर गुरु लोग शिक्षा देने के लिए।
वो तो ठीक है, वो तो सुन लिए हम। आज मूवमेंट होता है ऐसा, आज भी होता है, प्रचार प्रवचन वगैरह तो होता ही है।
आर्मीज का होता है आर्मीज का।
हाँ ठीक है, चलिए तो अब आते हैं मेन पॉइंट पे, आज का टॉपिक पे। तो पिछले क्लास में हम लोग समझे थे कि मूवमेंट क्यों जरूरी है, लोग मूव क्यों करते थे, इसको हम लोग समझे थे। और पहले वाली घटना को आज, आज के प्रेजेंट से हम लोग रिलेट भी किए थे, जोड़े भी थे। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Namesoftheland. Namesoftheland बोलने का मतलब कि जो भूमि है, जो जमीन है, कुल मिलाकर के अगर अपने देश की बात करें, हमारा जो देश का जमीन है उसमें हम लोग वी, अगर बात करें वी ऑलवेज, ऑलवेज का मतलब कौन बताएगा हमको?
कोई है? नहीं है। ऑलवेज का मतलब होता है हमेशा। हम लोग हमेशा दो वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। किसके लिए? फॉर our country, अपने देश के लिए। कौन कौन सा वर्ड इस्तेमाल करते हैं? एक तो बोलते हैं इंडिया और दूसरा बोलते हैं भारत। दो वर्ड बोलते हैं हम लोग हमेशा अपने देश के लिए। हम लोग हमेशा दो वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं इंडिया और दूसरा वर्ड इस्तेमाल करते हैं भारत। एक एक करके समझेंगे कि इंडिया कहाँ से आया और भारत कहाँ से आया। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं इंडिया को लेकर। सबसे पहले बात करेंगे इंडिया कि इंडिया आया कहाँ से। ठीक है, तो चलिए, जो इंडिया जो वर्ड है ये वर्ड कम्स फ्रॉम इंडस। ये इंडिया कहाँ से आया है? इंडस से आया है। इंडस एक वर्ड है और ये इंडस वर्ड हमारा वर्ड नहीं है। यह इंडस वर्ड जो है, इंडस कहाँ से आया है? इंडस आया है सिंधु से। हम लोग पढ़ने वाले इसको आगे, सिंधु। और सिंधु जो वर्ड है वो संस्कृत वर्ड है, संस्कृत। अब देखिए कैसे मामला समझ में आ रहा है कि एक संस्कृत में एक वर्ड है, वो कौन सा वर्ड है? सिंधु। संस्कृत में, संस्कृत में एक वर्ड है सिंधु, सिंधु से बना इंडस, इंडस से बना India.
India.
बात समझ में आ गया? मतलब जो इंडिया आया है वो संस्कृत से आया है, ऐसा हम डायरेक्टली बोल सकते हैं।
Yes sir.
ठीक है, लेकिन वो डायरेक्ट नहीं आया है, वो सिंधु से इंडस हुआ है और इंडस से India हुआ है।
India.
बात समझ में आ गई ना? तो कहीं ना कहीं संस्कृत के साथ हम लोग, हम लोगों का एक नाम जो है वो जुड़ा हुआ है।
Yes sir.
ठीक है, तो आगे हम लोग पढ़ेंगे सिंधु के बारे में और भी बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। और ये इंडस है कहाँ? भारत का मैप देखे हैं ना, भारत का मैप का ये वाला पार्ट, ठीक है, तो इधर आपका पाकिस्तान है, ये Bharat है, तो ये यहाँ पे आपका सिंधु नदी बहती है।
Yes sir. Yes sir.
ये देखिए, मतलब कुल मिलाकर अगर बात करें तो पाकिस्तान में सिंधु नदी कहाँ बहती है? पाकिस्तान में। ठीक है, तो इंडस की जब बात होगी या सिंधु की जब बात होगी तो बात कहाँ की हो रही है? पाकिस्तान की हो रही है। पाकिस्तान में एक नदी है सिंधु नदी। ठीक है, और एक मूवी है मोहनजोदाड़ो, बार बार याद आ जा रहा है।
Yes sir.
हम चाह रहे थे मूवी आप लोग को दिखाएं ताकि आप बहुत अच्छे से समझ जाएं और पूरा सिक्स का जो हिस्ट्री है बहुत आराम से आप समझ जाएंगे अगर ये फिल्म देखेंगे तो। तो किसी दिन हम लोग बैठेंगे और इस फिल्म को देखेंगे। अगर वो फिल्म पहले देखे होते तो अभी आप, आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ, आ जाता। तो आप जरूर देखना ये फिल्म। तो मोहनजोदड़ो में बहुत अच्छे से दिखाया गया है इसको। तो कम्स फ्रॉम इंडस, और आ, इंडस जो है वो कहाँ से आया है? सिंधु, सिंधु से। और सिंधु जो वर्ड है वो कहाँ का वर्ड है? संस्कृत वर्ड है। बात समझ में आ रही है?
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, तो अब हुआ क्या था? हुआ देखो, अब कुछ कुछ कंट्रीज का नाम आएगा, ठीक है, इसको मिटाते हैं, अच्छे से समझेंगे हम लोग।
मैप में इसको देख लीजिएगा, हाँ, और कोई इशू होगा तो बताइएगा हमको, ठीक है। कोई इशू होना नहीं चाहिए। अब तक आप लोग भारत का मैप देखे हैं ना, मैप वाला ड्रॉ किए हैं ना, तो भारत के बगल में पाकिस्तान दिखा होगा ना आपको, ठीक है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
तो देखिए अब क्या है, यहाँ पे है भारत। अब हम थोड़ा शॉर्ट डॉट में देते हैं, मान लीजिए यहाँ पे भारत है, यहाँ भारत है, ठीक है। भारत का बॉर्डर पार करेंगे तो आएगा पाकिस्तान, यहाँ कौन आ जाएगा, पाकिस्तान आएगा ना।
Yes sir. Pakistan.
और पाकिस्तान के ठीक ऊपर में आ जाएगा अफगानिस्तान,
Afghanistan.
ठीक है।
Yes sir.
मैप, मैप, अ, हम लोग किसी दिन मैप पर डिस्कशन करने वाले हैं इस पर, ठीक है।
Yes sir.
फिलहाल आप समझ लीजिए, भारत, अ, भारत हो गया, ये पाकिस्तान हो गया, ठीक, लगे हाथ अफगानिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान एकदम लगे हाथ है, एक साथ है, ठीक है। और इसी के बाद एक कंट्री आएगा बगल में, वो है ईरान। यहाँ पर क्या नाम है, ईरान आएगा, ठीक है।
Iran.
और ईरान के इस साइड में बगल में आ जाएगा टर्की, या टर्की बोलिए या तुर्की बोलिए, ठीक है, टर्की आएगा। और टर्की का इस साइड ये आ जाएगा रसिया, बड़ा सा देश है रसिया, ठीक। और टर्की के बाद आएगा ग्रेस, यहाँ पे ग्रेस जिसको बोलते हैं यूनान। तो देखिए कितना सारा देश हो गया, अच्छे से देखते हैं। भारत है, भारत के पश्चिम की तरफ जाएंगे तो कौन आएगा, पाकिस्तान।
Yes sir. Pakistan.
पाकिस्तान के ठीक ऊपर में कौन है, अफगानिस्तान। और इसके बगल में कौन है, ईरान।
Afghanistan.
ईरान के बगल में है टर्की। और अफगानिस्तान के ऊपर में कौन है, रसिया। और फिर, अ, ईरान और टर्की के बाद कौन आ रहा है, ग्रेस, ग्रीस जिसको बोलते हैं यूनान, ठीक है।
Yes sir.
तो हुआ क्या था, अब देखो हुआ क्या है कि ग्रीस और ईरान ये दो देश, सिर्फ ये दो को बताने के लिए हमको ये सारा बताना पड़ा ताकि आपको समझ में आए कि ये दोनों देश है कहां पर, किसके अगल बगल में है, ठीक है। तो ईरान और ग्रीस से, इन दोनों देश से लोग भारत आए। कहां कहां से आए,
Bharat.
कहां कहां से आए, ईरान से आए और ग्रीस से आए, ठीक है।
Iran और
तो ग्रीस और ईरान ये दो देशों से लोग कहाँ आए, भारत आए, व्यापार करने आए, ठीक है।
Bharat.
और वो जब भारत आए तो उनसे लोग पूछता था कि कहाँ गए हैं थे आप, जैसे आज पूछते हैं ना कि कहाँ गया था, तो कहाँ गए थे आप, तो वो लोग एक्चुअली, आ, इंडस नहीं बोल पाते थे, तो लोग बोलते थे इंडोस, इंडोस बोलते थे। कौन लोग, जो ईरान और ग्रीस से आते थे लोग भारत, ठीक है। उनसे पूछा जाता था कि कहाँ, कहाँ से, कहाँ जा रहे हैं या कहाँ से आ रहे हैं या कहाँ गए थे, इस तरह का जब क्वेश्चन पूछा जाता था तो वो लोग इंडस नहीं बोल पाते थे, तो वो लोग क्या बोलते थे, इंडोस बोलते थे, ठीक है। और या फिर हिंडोस बोलते थे, हिंडोस, ऐसे इंडोस बोलते थे या तो हिंडोस बोलते थे।
Hindu.
तो तो इसी से नाम पड़ गया आपका इंडिया, इसी से नाम आ गया इंडिया, कि वो लोग बोल नहीं पड़ते थे तो समय जैसे जैसे बीता वैसे वैसे उच्चारण में एक चेंजिंग आया, बदलाव आया, और फिर अभी हम लोग इसका उच्चारण क्या करते हैं, इंडिया करते हैं, ठीक है। तो ये लोग क्या बोला, ये लोग बोला कि इंडस नदी, इंडस नदी याद आ रहा है, अभी हम बनाए थे थोड़ी देर पहले कि ये भारत है और भारत के बगल में इंडस नदी है। तो इंडस नदी के ईस्ट में, इंडस नदी के ईस्ट में पूरब की तरफ जो जमीन है उसको क्या बोलेंगे, इंडिया। इंडस नदी के ईस्ट में जो जमीन है उसको क्या बोलेंगे, इंडिया। बात समझ में आ रही है ना? उ-, उन लोग को द-, अभी जैसे हम लोग बोलते हैं, अ, नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया, जो दक्षिण की तरफ बैंगलोर उधर जो साउथ इंडिया है, उस लोग को उतना नहीं मालूम था। वो लोग व्यापार करने आता था, तो व्यापार कहाँ करने आता था, तो ईस्ट इंडिया में। तो वो लोग, वो लोग कैसे, अ, अ, पता किया कि जो इंडस नदी है, इंडस नदी के ईस्ट में जो ज़मीन है, जो एरिया है, उसको, उसको क्या बोलेंगे, इंडिया। तो बात समझ में आ रही है कि इंडिया कैसे आया है, ठीक है, कहानी समझ में आ रहा है, ठीक है। तो अब सबसे पहले तो इंडिया का एक इंट्रोडक्शन।